नमस्कार दोस्तो बहुत-बहुत स्वागत करते हूं अपने चैनल पे जिसका नाम है कृपी रोष्टर दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि अगर आपका भी यूटुब चैनल है आप भी अपने चैनल पे रोजाना वीडियो अपलोड करते हैं लेकिन दोस्तो आपका सस्क्राइबर और व्यू जो है नहीं बढ़ रहा है लोगों तक आपका वीडियो नहीं पहुंच पा रहा है और आपका अगर मोनिटाजेशन नहीं ओन हुआ है दोस्तो तो इसमें आपको काफी ज़्यादा साहता मिलेगे और आपको और गैनिक सस्क्राइबर भी अराम से मिल जाएंगे अगर दोस्तो आपका वीडियो लोगों तक नहीं पहुंच पा रहा है तो आज मैं जो चीज़ बताने वाला हूँ उसका नाम है गूगल एडवर्स जी हाँ दोस्तो गूगल एडवर्स का यूज़ करके आप अपने किसी भी वीडियो को अराम से लोगों तक पहुंचा सकते हैं उसके लिए दोस्तो आपको गूगल एडवर्स में जोईन होना पड़ेगा और मैं बता देना चाहता हूँ दोस्तो की गूगल एडवर्स गूगल कही है और दोस्तो गूगल एडवर्स में आप अपने वीडियो का एड़ बना कर लोगों तक पहुंचा सकते हैं जी हाँ दोस्तो आपका वीडियो जो है लाको करोडो लोगों तक अराम से पहुंच जाएगा बस दोस्तो आपको अपने वीडियो का थम्नेल जो है बहुत ही ज़्यादा अट्रेक्टिव बनाना है और जो वीडियो आप बना रहे हैं दोस्तो उसकी क्वालिटी और उसका आइडियो जो है बहुत ही ज्यादा क्लियर होना चाहिए जिससे के लोगों को आपका वीडियो पसंद आएगा और लोग ज्याध से ज्याधा सब्सक्राइब करेंगे और आपके वीडियो पर सकते हैं और कैसे उसको और यूजज कर सकते हैं और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो के अंत में लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा तो आएए दोस्तों मैं आपको अपनी स्क्रीन पे लेके चलता हूँ जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैं आपको अपने स्क्रीन पे लेके आ चुका हूँ यहाँ पर सिंपली दोस्तों आपको अपना Chrome ब्राउजर पिन कर लेना है सर्च बार में दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना होगा YouTube.com जैसा ही दोस्तों आप टाइप कर लेते हैं यहाँ पर आपका YouTube का पेज खुल जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं मेरा YouTube पेज खुल चुका है राइट चैड में दोस्तों आपको YouTube चैनल का आपको इमेज दिख रहा होगा यहाँ पर मेरा इस्टूडियो जो है ओपन हो चुका है लेफ्ट चैड में आपको वीडियो उसका उप्सन दिख रहा हो इस पर आपको क्लिक कर देना है जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करते हैं आपको अब तक कि सारे वीडियो यहाँ पर मिल दाएंगे जो अपने अप्लोड कर दिया है अब दोस्तो किसी भी वीडियो पे 3.पे क्लिक करके आप यहां से डारेक्ट प्रोमोट कर सकते हैं आपके वीडियो को यह डारेक्ट आपको Google AdSense पे प्रोमोट कर देगा और अगर आप चाहते हैं कि दोस्तो मैनुवली आप खुद जाकर के वहां से प्रोमोट करें तो दोस्तो आपको सिंपली यहां पे नया टाइप उपन कर लेना है जैसा कि मैं यहां पे उपन कर लेता हूँ दोस्तो यहां पे आप टाइप कर लेंगे Google Ads जैसा कि यहां पे मैंने टाइप कर लिया है अब यहां पे आपको इंटर प्रेस कर देना है प्रेस करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो पेज उपन होकर गयागा सबसे पहला आपको वेबसाइट दिख रहा होगा Google Ads का जो कि ओफिसल साइट है इस पे आपको क्लिक कर देना है जैसे ही यहाँ पे पेज उपन होता है आपको सिंपले साइन इन करना होगा मैं सला दूँगा कि आप जो YouTube पे mail ID यूज़ करते हैं वह यहाँ पे भी यूज़ करें साथी साथ दोस्तों यहाँ पे आपको Google AdWords 2000 का credit आपको free में देता है जो कि आपके mail ID पे उसका code चला जाएगा तो सिंपली यहाँ पे आप दोस्तों यहाँ पे आपको capture verify कर लेना है जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा traffic light के बारे में पूछ रहा है तो हमें सिंपली traffic light जहां जाए है उसको यहाँ पे select करके verify कर देना है यहाँ देख सकते हैं दोस्तों इसक्रेन पे verify हो चुका है get offer code के लिए दोस्तों यहाँ पे हमें click करना होगा simply यहाँ हमारे mail ID पे चला जाएगा जो कि 2000 का credit है promotional code जो कि Google AdWords हमें दे रहा है तो दोस्तों यहाँ पे get started का option आ चुका है जैसा ही दोस्तों आप यहाँ पे button पे click करते हैं आपका page जो है load हो जाएगा यहाँ पे आपसे पूछ रहा है दोस्तों what is your main advertising goal तो simply यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है नीचे switch to expert mode का option है उस पे आपको click कर देना है click करते ही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं page load होने लगा है इस page में simply आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों जैसे की page open होगा यहाँ पे आपको goal select करना है जैसे website traffic, sales, product है तो दोस्तों हम simply product वाले पे click करेंगे नीचे आपको दो option दिख रहा होगा display और video का हमें video पे click कर देना है यहाँ पे जो भी option है दोस्तों उसको वैसे ही रहने देना है और नीचे continue का option आपको दिखेगा simply आपको दोस्तों यहाँ पे continue के option पे click करना होगा तो आईए हम यहाँ पे continue के option पे click कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पे जैसे ही page load हो जाएगा आप नया campaign यहाँ पे चला सकते हैं आपने YouTube के किसी भी वीडियो के लिए जिसको आप advertise करना चाहते हैं और लोगों तक पहुचाना साथ हैं दोस्तों जैसा कि type और goal हमने already select कर लिया था campaign name की बात की जाए तो यहाँ पे अपने वीडियो के हिसाब से आप कोई भी नाम यहाँ पे लिख सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पे अपने वीडियो का नाम यहाँ पे लिख देना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं इसको select करूंगा और यहाँ पे paste कर दूंगा और दोस्तों जैसी स्क्रोल डाउन करेंगे आपको एक option और मिल जाता है add group name का यहाँ पे भी हमें rename कर लेना है तो simply मैं यहाँ पे campaign name को ही यहाँ पे paste कर देता हूँ देख सकते हैं मैंने paste कर दिया है तो दोस्तों यहाँ पे scroll on कर लेते हैं तो हमें एक और चीज मिल जाता है budget और date के बारे में तो जीहाँ दोस्तों यहाँ पे हमें अपना budget बताना पड़ेगा कि आप campaign में कितना अपना रुपए लगाना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे दो option मिलता है आपको total याँ पे daily basis पे तो simply हमें total पे यहाँ पे अभी मैं click कर देता हूँ आप चाहे तो daily basis पे भी यहाँ पे अपना पैसा लगा सकते हैं यहाँ दोस्तों यहाँ पे मैं कुछ amount यहाँ पे इंटर कर देता हूँ आप देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे मैंने कुछ amount यहाँ पे इंटर कर दिया है जो कि total basis पे है और दोस्तों यहाँ पे starting date आपका आज का date ही यह automatic ले लेता है यहां पे हमें int date जो है सलेक्ट करना पड़ता है, यहां पे आप अपने रिषाप से इं डेट को सेलेक्ट कर सकते हैं जैसा कि मैं यहां पे इंड डेट जो है सलेक्ट कर लेता हूं कि देट इंटर करने को दौज दोस्ते हैं आपको एक और और अप्शन मिल जाता है नेटवर्क का नेटवर्क में दोस्तों आपको तीन आप्शन मिल दाएंगे जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको सबसे पहला लो जो आप्शन उसको ही टिक रखना और बागी के दोनों आप्शन को अंटिक कर देना है जिससे कि आपने जो के वीडियो में यूज किया है अगर आपने वीडियो बनाया है हिंदी में तो हिंदी सेलेक्ट कीजिएगा अधर्वाज आप अगर चाते हैं तो इंग्लिस भी सेलेक्ट कर सकते हैं मेरा वीडियो दोस्तों यहां पर हिंदी में है इसलिए मैं यहां पर हिंदी सेलेक्ट कर यहां पर आप चाहे तो state wise भी कर सकते हैं या पिर country wise भी कर सकते हैं या आप पर depend करता है मैं यहां पर कुछ country जो है select कर लेता हूं अपने हिसाब से तो दोस्तों यहां पर मैं आपको one by one जो है country के कुछ नाम जो है select करके यहां पर दिखा देता हूं ऐसे ही आपको भी अगर आप इंडिया के रहने वाले हैं तो कुछ country ऐसे हैं जहाँ पर हिंदी भी जानते हैं लो तो वहाँ का location आप आराम से सेट कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने कुछ location set कर लिया है, तो दो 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 location set करने के बाद आप चलिए हम आगे बढ़ते हैं दोस्तो location set करने वाद यहां पे आपको एक option मिलता है demographic का जहां पे आप अपने हिसाब से logo को अपना add दिखा सकते हैं जैसे यहां पे gender wise है, age wise है और भी कई सारे option है तो आप उन लोगों को अराम से video अपना दिखा सकते हैं add के through तो simply मैं सभी को अपना video जो है दिखाना चाता हूँ add के through तो मैं इसको change नहीं करूँगा आगे बात की जाए दोस्तो तो एक और option आपको मिलता है audience का तो audience वाला भी जो option है दोस्तो already set है तो मैं इस पे कोई change नहीं करने वाला हूँ यहां पे इसको ऐसे ही रहने दिते हैं अब दोस्तों यहां पे आपको दिख रहा होगा keyword, keyword simply दोस्तों tag होता है जैसे कि आप अपने इस्टा facebook पे और भी कई जगा social site पे आप जो tag लगाते हैं simply उसी तरह का tag जो है आपको यहां पे भी mention करना है आप अपना जो tag है वो अपने हिसाब से ज़रूर mention कीजिएगा और वो आपके वीडियो से related होना चाहिए जिससे कि आपके वीडियो पे ज़्यादा ज़्यादा ट्राफिक आपाए और आपका वीडियो जल्दी से जल्दी वाराल हो पाएगा तो दोस्तों यहां पे मैं कुछ tag जो है फटाफट यहां पे mention कर देता हूं तो दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मैंने पटाफट कई सारे hashtag जो हैं यहां पे mention कर दिया हैं जिसे की keyword भी कहते हैं तो दोस्तों अगर आपको hashtag या keyword चूज करने में परिशानी होती है तो रायचार ने आप help ले सकते हैं वहां पे simply आपको अपने वीडियो का title डालना है और जो Google AdWords से वो आपको automatic का ही सारे tag जो है suggest कर देगा वहां से आप directly add कर सकते हैं आपको लिखने की ज़रुरत भी नहीं पड़ेगा तो मैं आपको यह चीज करके दिखा देता हूं यहां पर दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे में आपको यहां पर अपने वीडियो का title यहां पर लेता हूं अपने वीडियो का title यहां पर title लिखने के पर दोस्तों यहां पर मैं sales पर क्लिक करता हूं और आप देख सकते हैं Google AdWords ने कई सारे यहां पर tag जो है suggest कर दिये हैं simply यहां पर मैं plus के निशन पर क्लिक करूँगा और तो यह मेरे keywords में already add हो जाएगा तो दोस्तों यहां से आप help ले सकते हैं tag के लिए तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और यहां पर हम एक bidding का option मिल जाता है bidding simply मतला दोस्तों कि आप अपने per ad पे कितना खर्चा करना चाहते हैं माल लिए दोस्तों कि आपने 100 पे खर्चा किया है जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहां पे mention कर दिया है तो दोस्तों जैसा कि आप आगे बढ़ते हैं तो आपको यहां पर मिल जाता है your YouTube वीडियो तो simply दोस्तों यहां पर आपको कुछ नहीं करना अपने वीडियो का link देना है अब मैं simply यहाँ पे Google Ads के tag पे जाओंगा और यहाँ पे अपना link पेश्ट कर दूँगा पेश्ट करते ही दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह automatic मेरा वीडियो retrieve कर लेगा इस page पे यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इस option को आपको choose करना है क्योंकि यहाँ पे आपका thumbnail जो है सोवरा है अगर आप चाहते हैं कि thumbnail आपको इन option में से कुछ और रखना है तो यहाँ पे आप select कर सकते हैं साथी साथ दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि right share में आपको दिख रहा होगा कि आपका ad जो है लोगों को case तरह से दिखेगा तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं headline और description पे आपको किसी भी company का नाम या फिर brand यह सब नाम mention नहीं करना है इसके वज़े से आपको error face करना पड़ सकता है जैसे कि यहाँ पे मेरा एक error आया था मैंने इसको resort कर लिया और create campaign पे click कर दिया है यहाँ पे जो हमारा campaign है वो create हो चुका है आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा जो campaign का page है वो reload होने लगा है दोस्तों आपको campaign चलाने के लिए payment करना जोरूरी है जिसके लिए आपको अपना payment information यहाँ पे mention करना होगा आप चाहे तो networking कर सकते हैं या पिर यहाँ पे अपना UPI भी डाल सकते हैं किसी भी app का तो दोस्तों यहाँ पे जो भी professional information की need थी हमने यहाँ पे feed कर दिया और हमारा सारा काम यहाँ पे done हो चुका है यहाँ पे नीचे आप देख रहोंगे दोस्तों एक button है simply आपको यहाँ पे explore पे click कर देना है दोस्तों इस page पे आपको impression view काफी सारी चीज़ें मिल जाते हैं जैसे जैसे आपका वीडियो लोगों तक पहुंचेगा आपके impression view भी बढ़ने लगेंगे यहाँ पे दोस्तों वीडियो पे दिखा देना चाहता हूँ कि आपका जो वीडियो अभी आपने campaign श्टार्ट किया था वो वीडियो यहाँ पे so हो रहा है अभी 00 है क्योंकि लोगों तक पहुंचा नहीं है दोस्तों तो दोस्तों मेरे वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएगा केमेंट करके और सब्सक्राइब करना ना भूले